Hello everyone, welcome to EduTap. I hope आप लोगों के CAIIB exam की प्रिपरेशंस बहुत अच्छी चल रही होगी। जैसा कि आप सभी को पता है कि CAIIB एग्जामिनेशंस के आपके नोटिफिकेशंस आ चुके हैं, रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं, तो अब बारी आती है पढ़ाई करने की। तो मैं यहाँ पर आप लोगों को ये बताने आई हूँ कि क्या हम सेल्फ स्टडी से भी CAIIB exam को क्लियर कर सकते हैं, और जो लोग भी इस बार CAIIB exam को टारगेट कर रहे हैं उन सभी के लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो अगर आप मुझसे पूछें तो बिल्कुल आप सेल्फ स्टडी से CAIIB exam को क्लियर कर सकते हैं, लेकिन कैसे? अब कर तो सकते हैं, लेकिन कुछ तो होगा ना, कैसी स्ट्रेटजी बनानी चाहिए हमें, तो उसके बारे में हम इसमें यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जब हम स्टडी प्लान करते हैं, किसी भी चीज़ की प्रिपरेशंस करते हैं, तो हमारे पास दो तरीके के प्लान होते हैं। पहला होता है शॉर्ट टर्म, ठीक है। शॉर्ट टर्म क्या हुआ, मतलब जब एग्जाम के पास, यानी दो से तीन मंथ जब हमारे एग्जाम के बच, बचे होते हैं तब का टर्म होता है। और लॉन्ग टर्म कौन सा होता है, जब हम पहले से प्रिपरेशन स्टार्ट कर देते हैं, चार से सिक्स मंथ अर्ली जब हम एग्जाम से पहले स्टार्ट करते हैं। तो दो तरीके के हमारे पास प्लान होते हैं। अब आप सभी को पता है कि हमारा अभी हमारे पास जो टाइम है वो शॉर्ट टर्म टाइम है, क्योंकि रजिस्ट्रेशंस हो रहे हैं, एग्जाम्स के डेट निकल चुके हैं, तो अभी हमारे पास जो मौका है वो शॉर्ट टर्म वाला है, यानी कि दो से तीन महीने में हम कैसे करेंगे। और दूसरा मैं ये भी प्लान आपको बताऊंगी कि लॉन्ग टर्म में आप कैसे इसको प्रिपेयर करेंगे। अभी तो आप शॉर्ट टर्म वाले पे जाओगे, लेकिन अगर इन फ्यूचर कोई CAIIB exam देना चाहते हैं तो उनको क्या स्ट्रेटजी रखनी चाहिए, तो वो होता है हमारा लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजी, तो उसके बारे में भी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो चलिए पहले शॉर्ट टर्म देख लेते हैं। अब आपके पास ये एग्जाम्स के डेट हैं, ऑलरेडी आ चुके हैं IIBF के वेबसाइट पे, ये चीज़ मैंने आपको पहले भी बता रखी है। तो यहाँ पर आप देखेंगे ट्वेंटी फोर्थ ऑफ नवंबर को आपके किस चीज़ का पेपर है, एडवांस बैंक मैनेजमेंट। सिमिलरली अगर एक दिसंबर को देखेंगे तो बैंक फाइनेंशियल मैनेजमेंट का है। एट्थ ऑफ दिसंबर को आपके पास advance business and financial management है। फोर्टीन्थ ऑफ दिसंबर को आपके पास BRBL यानी कि banking regulation and business law का पेपर है। और जो लास्ट है आपका फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर आपके इलेक्टिव पेपर है, राइट। तो अब हमारे पास टाइम कम है, इतने सारे सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं और सारे के सारे जो हैं थोड़े से तो डिफ़िकल्ट है, इतना आसान नहीं है कि बिना पढ़े आप इसका एग्जाम क्रैक कर लो, ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है। तो अभी आपको क्या करना है, तो मेरे हिसाब से आपको क्या करना चाहिए, सबसे पहले आपको जैसे जैसे एग्जाम्स के डेट है ना, वैसे वैसे आप स्टार्ट कर दो प्रिपेयर करना। यानी कि 24 नवंबर को अगर आपका ABM का पेपर है तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, ABM उठाएंगे, ताकि ये आप कवर कर लो। फिर उसके बाद जब देखोगे दूसरा आपका एक दिसंबर को है तो बीएफएम का है, तो सेकंड जो आपका फ्लो होगा उसमें बीएफएम आप उठाओगे। फिर थर्ड आपका जो है एबीएफएम है तो फिर आप एबीएफएम पे जाओगे एंड then last आपका बीआरबीएल है तो बीआरबीएल को आप इसमें कवर करोगे। और साइमल्टेनियसली आपको क्या करना है, आपके इलेक्टिव पेपर को भी कवर करना है, क्योंकि आपके पास इतना ज़्यादा टाइम नहीं है कि पहले चारों को प्रिपेयर करेंगे एंड then हम आराम से इलेक्टिव पेपर करेंगे, क्योंकि आपका आप देख सकते हैं पेपर जो है चौदह के बाद डायरेक्ट पंद्रह को आपका इलेक्टिव का पेपर है, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे आप ऑर्डर की अगर मैं बात करूँ तो एग्जाम आपका पहले एबीएम का है तो एबीएम उठाना है, फिर उसके बाद आपको बीएफएम उठाना है, देन उसके बाद आपका जो थर्ड पेपर है एबीएफएम है, एंड फोर्थ आपका है लास्ट जिसको हम बोलते हैं बीआरबीएल का पेपर है। साइमल्टेनियसली आपने जो भी अपना इलेक्टिव पेपर चूज किया होगा वो इलेक्टिव पेपर आप साथ के साथ यहाँ पर करते रहेंगे, राइट। अब एबीएम पढ़ना तो है, क्या पढ़ेंगे एबीएम में, कैसे पढ़ेंगे, तो ये वाला जो है ना बहुत ज़्यादा जो है ये पेन पॉइंट हो जाता है, बड़ा ही दुख है यहाँ पे कि कैसे पढ़े, सारी चीज़ें पढ़ ले क्या यहाँ पे। तो मैं आपको बता दूं, सबसे पहले आपको यहाँ पर जैसे अगर चलो मैं मॉड्यूल बीएफएम उठाती हूँ और बीएफएम की बात करूँ तो यहाँ पर मुझे पता है कि module A and module B बड़ा ही इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, यानी कि मुझे ये दोनों सबसे पहले कवर करना है। तो सिमिलरली आपको क्या करना है, एबीएम जो आपका सब्जेक्ट है तो आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको पता है इसमें आपके न्यूमेरिकल्स वगैरह ज़्यादा आते हैं और आपको ये भी पता होगा कि इसमें कौन से मॉड्यूल का वेटेज ज़्यादा है, तो आप सबसे पहले उस मॉड्यूल को, जैसे मान लीजिए अगर मॉड्यूल ए का वेटेज सबसे ज़्यादा है तो आप पहले ए को कवर करेंगे, देन उससे जो थोड़ा कम होगा उसको कवर करेंगे, फिर उससे जो और कम होंगे जिसमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस कम आते होंगे, वेटेज जिसके कम होंगे, फिर उसको आप धीरे धीरे फ्लो में करेंगे। और साइमल्टेनियसली ये सारे के सारे जो है आपके सब्जेक्ट्स के लिए सेम रूल अप्लाई होता है, ठीक है। अब जैसे बीएफएम की मैंने बात की है तो मॉड्यूल ए इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में मैक्सिमम क्वेश्चंस इससे आते हैं, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले मॉड्यूल ए उठाना है, पढ़ लेना है उसको। जब मॉड्यूल ए आपका अच्छे से हो जाएगा देन आप गो फॉर मॉड्यूल बी। जैसे मॉड्यूल बी हो जाएगा देन आप क्या करेंगे, सी और डी, क्योंकि उससे थोड़े से कम आते हैं, तो दोनों को आप आप डिपेंड करता है आपको कौन सा मॉड्यूल इसमें ज़्यादा अच्छा लग रहा है, दोनों को आप करना है, करना तो चारों है आपको, लेकिन अगर इस सीक्वेंस में अगर करेंगे ना कि जिसका वेटेज ज़्यादा है उसको ज़्यादा कवर करेंगे, ज़्यादा अच्छे से पढ़ेंगे, तो एग्जाम में चांसेस होते हैं कि हम आराम से अच्छे नंबर से यहाँ पर क्वालिफाई कर जाए। नाउ क्या स्टडी मटेरियल होना चाहिए, क्या सोर्स होना चाहिए इसके लिए। तो आप सभी को पता है कि एक स्टैंडर्ड मैकमिलन की बुक है, वही आपके लिए यहाँ पर बेस्ट सोर्स होने वाला है। जब भी आप एग्जाम की प्रिपरेशंस करते हैं ना, सबसे पहले आपको सोर्सेस का पता लगाना बहुत ज़रूरी है कि क्या हम रेलिवेंट और करेक्ट सोर्सेस से पढ़ाई कर रहे हैं या नहीं। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि IIBF की जो बुक है वो आपका यहाँ पर जो है बिल्कुल ही करेक्ट सोर्स है। आप इसी सोर्स को फॉलो करेंगे और इसी बुक से आपको क्या करना है, सारे के सारे जो है सिलेबस को कवर करना है, module A, B, C and D, whether वो इलेक्टिव पेपर है या वेदर वो आपका मैंडेटरी पेपर है। ठीक है, तो I hope आपको ये चीज़ तो क्लियर हो गई होगी। जब भी आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं आपको ये सारी चीज़ों का ध्यान बहुत ज़्यादा रखना है। अब हमने मॉड्यूल्स तो सारे कंप्लीट कर लिए, चैप्टर्स भी पढ़ लिए, सब्जेक्ट भी पढ़ लिए। अब मैंने BFM पढ़ तो लिया, आपने बोला मैम कि मॉड्यूल ए और मॉड्यूल बी बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने सब कर लिया। अब मुझे कैसे पता चलेगा कि मेरा ये प्रिपरेशंस अच्छा है या नहीं है? तो क्या करना है इसके लिए, बड़ा ही बेसिक सा रूल है यहाँ पे। आपको यहाँ पर जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं उसको लगाने हैं। आपके पास टाइम कम है तो इसलिए आप क्या करेंगे, सब्जेक्ट एक सब्जेक्ट पढ़ेंगे एंड then subject को पढ़ते ही आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को लगाएंगे। अब इससे क्या होता है, आपको इससे बहुत सारी चीज़ों की जानकारी हो जाती है, जैसे आपका कितना कंप्लीट हुआ है, कितना आप प्रिपेयर्ड हो फॉर the examination, एक तो ये पता चलता है। दूसरा आपको यहाँ से ये पता चलता है कि बार बार कौन से रिपीटेड क्वेश्चंस आए हैं, किस कॉन्सेप्ट से आए हैं और कौन सा मॉड्यूल ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और किस कॉन्सेप्ट पे हमको ज़्यादा फोकस करना है, मतलब किस कॉन्सेप्ट को हमको इतने अच्छे से पढ़ के जाना है कि पता है एग्जाम में इससे क्वेश्चंस आने वाले हैं। तो इसलिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस तो ज़रूर ही करें। तो ध्यान रखें जब सेल्फ स्टडी कर रहे हैं आप, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस उठाएंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को करेंगे, एनालाइज करना है। अगर कोई भी सवाल आपका गलत होता है तो try to find out the correct solution, correct explanation कि क्या है उसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन, कैसे इसको सॉल्व करना है कि आने वाले एग्जाम के लिए हम अच्छे से प्रिपेयर्ड हो जाए और इस तरीके की गलतियों को ना दोहराएं। ठीक है, तो आपको ये सारी चीज़ों पे काफ़ी ज़्यादा फोकस करना है। नाउ यहाँ पर अब हम बात करेंगे लॉन्ग टर्म प्लान की। ये था शॉर्ट टर्म प्लान जिसमें आपको सारे सब्जेक्ट्स पढ़ लेने हैं। ठीक है, जैसे ही एक सब्जेक्ट खत्म होता है आप वैसे इसका प्रीवियस ईयर पेपर लगा लेंगे। ठीक है, प्रीवियस ईयर पेपर लगाएंगे, सारी चीजें आपको यहाँ पर क्रिस्टल क्लियर हो जाएगी कि क्या-क्या आपने पढ़ा है, क्या-क्या आपको आता है। बुक आपका होगा IIBF की मैकमिलन वाली बुक, जो आपका यहाँ पर क्या होगा, आपका सोर्स होगा स्टडी करने के लिए। ठीक है, आप चाहें अगर सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो एक छोटा सा नोट्स भी बना सकते हैं, शॉर्ट्स नोट, ठीक है, शॉर्ट नोट्स अगर बना लेंगे तो आपके लिए और ज़्यादा जो है फ़ायदेमंद हो जाएगा कि एग्जाम से दस दिन पहले, पाँच दिन पहले आप क्या कर सकते हो, क्विक रिवीजन कर पाओगे। तो यहाँ पर आप कोशिश करें कि एक क्विक रिवीजन के लिए आप जो है एक शॉर्ट नोट भी तैयार कर लें, जो जो आपको, जैसे अगर आपने प्रीवियस ईयर पेपर दिया, क्वेश्चंस देखे आपने, तो आप वहां से एनालाइज कर पाओगे कॉन्सेप्ट को कि कौन से कॉन्सेप्ट से ज़्यादा है। एक नोट्स बना लीजिए उसके छोटे छोटे, ठीक है, और उसको आप क्या करें, एग्जाम के टाइम पे जब आपके चार दिन पाँच दिन एक वीक बचा है तो आप उसको क्विकली रिवाइज कर ले, ठीक है। तो ये होगा आपका शॉर्ट टर्म प्लान। अब हम बात कर लेते हैं लॉन्ग टर्म प्लान की। तो लॉन्ग टर्म प्लान में मैंने आपको कहा कि हमें यहाँ पर चार से सिक्स मंथ अगर टाइम है तो हम लॉन्ग टर्म प्लान की तरफ जा सकते हैं, लेकिन हमारे पास तो अभी शॉर्ट वाला था और मैंने आपको शॉर्ट वाला बता दिया कि कैसे आपको जो है प्लान करना है, कैसे एग्जाम के लिए प्रिपरेशंस करनी है। अब लॉन्ग टर्म्स में हम जाएंगे तो सबसे पहले मैं बता दूं आपको बहुत ज़रूरी होता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है कि सबसे पहले तो आपको सब्जेक्ट्स पता होने चाहिए कि कौन सा सब्जेक्ट आता है। जब यही नहीं पता होगा तो क्या ही आप तैयारी करोगे, कैसे पढ़ोगे। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले ये क्लियर कर लेना है कि कौन कौन से जो है आपके कंपलसरी पेपर है, क्या नाम है उस पेपर का, क्या कैसे आता है वो पेपर, ठीक है। और आपके पूरे जब आपको पता चल जाए, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने ऑलरेडी आपके लिए लिख दिया है, एवीएम है आपका, बीएफएम है, एबीएफएम है और बीआरबीएल है, जो कि आपका मैंडेटरी सब्जेक्ट्स हैं। और इलेक्टिव में आपके पास पांच ऑप्शंस है, पांचों में से आप अपने चॉइस का कोई भी चूज कर सकते हैं। अब आपने सब्जेक्ट्स पता कर लिए, अब क्या करना है, ये पता करना है कौन सा सब्जेक्ट ज़्यादा डिफिकल्ट है। तो अब यहाँ पर जो हमारी स्ट्रेटजी होगी बिल्कुल डिफरेंट होगी जो हमारे शॉर्ट टर्म स्ट्रेटजी से थी, ठीक है। शॉर्ट टर्म में हमने क्या किया था, जो डेट है एग्जाम्स के उसके हिसाब से हमने प्रिपरेशन स्टार्ट की थी, बट यहाँ पर क्या करेंगे, हम डिफिकल्टी लेवल के हिसाब से प्रिपरेशंस को स्टार्ट करेंगे। तो जैसे मैं आपको बता दूं कि जो हमारा एबीएम होता है ना, मॉडरेट लेवल का ऑलवेज इसका पेपर आता है, बहुत डिफिकल्ट नहीं है, मॉडरेट है। यानी कि अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, बेसिक अंडरस्टैंडिंग आपकी अच्छी होगी, तो आप इसको आराम से कर पाओगे, ठीक है। बीएफएम भाई बहुत डिफिकल्ट है, बीएफएम तो पेन पॉइंट है आप लोगों का कि बीएफएम करना कैसे है। तो बीएफएम के पेपर्स भी इसी हिसाब से आते हैं, काफ़ी डिफिकल्ट होता है for the students and for the मतलब एग्जाम का अगर पेपर भी देखेंगे तो आपका बीएफएम थोड़ा टफ है। नाउ दूसरा है, तीसरा है आपका एबीएफएम। अब एबीएफएम भी मॉडरेट होता है, इसमें भी कोई ज़्यादा ठीक है, आपने बेसिक अंडरस्टैंडिंग ले ली, अच्छे से पढ़ लिया तो आपका ये भी हो जाना है। इसके लिए बीएफएम के लिए बड़ा ही डीप आपको अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए, बेसिक कॉन्सेप्ट इतने अच्छे से क्लियर होने चाहिए ताकि आप इसका पेपर अच्छे से दे सको। बीआरबीएल, बीआरबीएल काफ़ी ईजी है, इजी गोइंग है, आप इसको कर सकते हैं नॉर्मली, आप ज़्यादा इसमें टाइम नहीं लगेगा।
इलेक्टिव पेपर्स की बात करूं तो आपके पास सब्जेक्ट्स हैं पांच। अब आपको कौन सा इसमें ज़्यादा आसान लगता है आप उसको चूज कर ले, यानी कि रूरल बैंकिंग है, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट है, information technology and digital banking, risk management and central banking. तो आप अपने चॉइस का कोई भी चूज करेंगे और उसको आपको पढ़ना है। अब फ्लो कैसा होगा हमारा, तो अगर मुझसे आप स्ट्रेटजी पूछ रहे हैं तो मैं तो बोलूंगी कि सबसे पहले आप इजी पेपर को उठाओ, यानी कि BRBL को उठाओ। क्या होता है ना, जब हम इजी वाला पेपर उठाते हैं, पढ़ने का चालू करते हैं ना, स्टार्ट करते हैं, तो उस वक्त थोड़ा सा मोटिवेशन होता है, काफ़ी मोटिवेटेड रहते हैं कि अरे वाह हमसे तो हो रहा है। तो अब क्या होता है ना कि एक इजी पेपर उठाया और उसके फ्लो फ्लो में आपको क्या करना है, जब आप थोड़े से बहुत ज़्यादा आपको बूस्ट हो जाओगे, बहुत अच्छी फीलिंग आएगी कि अरे वाह ये तो CAIIB भी हम क्लियर कर सकते हैं। तो जब ये वाली फीलिंग आपको आने लगेगी, फ्लो फ्लो में सबसे डिफिकल्ट वाला उठा लेना है फिर, यानी कि BFM। उसी जोश में आपका BFM भी यहाँ पर कवर हो जाएगा। और उसके बाद आप क्या करेंगे, या तो ABM या तो ABFM, दोनों में से कोई एक उठाएंगे। अगर आपके लिए न्यूमेरिकल थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, ABM उठाएंगे। लेकिन अगर आपको लगता है कि आपका मैथ्स अच्छा है, न्यूमेरिकल आप इजीली सॉल्व कर पाएंगे, तो आप इसको बाद में भी कर सकते हैं। उससे पहले आप ABFM यहाँ पर चूज करेंगे and then finally go for the elective papers. तो क्या फ्लो बना इसका, चलिए फ्लो बता देती हूँ, ऐसे तो आप कंफ्यूज ही हो जाओगे। तो सबसे पहले आपको स्टार्ट करना है इजी वन से, जो कि मैंने आपको अभी जस्ट बताया। उसके बाद क्या करना है आपको, BFM, जो कि वन ऑफ the tough और डिफिकल्ट आप बोल सकते हो सब्जेक्ट है, तो उसको फिर करना है। इसके फ्लो में आपका BFM हो जाएगा। नेक्स्ट क्या है आपका, then आप जाएंगे ABFM पे, ठीक है, और उसके बाद आप जाएंगे ABM पे। अगेन मैंने आपको बताया कि अब आप डिसाइड करेंगे कि इस दोनों में से आपको कौन सा डिफिकल्ट लगा, दोनों मॉडरेट लेवल के हैं, ठीक है, तो आप इस फ्लो में भी कर सकते हैं या आप देखेंगे कि आपको कौन सा इसमें डिफिकल्ट लगता है, तो सबसे पहले आप उसको करेंगे, then go for the another one, ठीक है। जब ये हो जाएगा तब आपके पास जो है इलेक्टिव पेपर है, इलेक्टिव को करेंगे। अब क्योंकि आपके पास यहाँ पर टोटल सिक्स मंथ का ये प्लान है, लॉन्ग टर्म प्लान है, तो आपके लिए बड़ा ही आसान हो जाएगा, ईजिली सारी चीजें जो है फ्लो में हो जाएगी। लेकिन यहाँ भी जो आपको बेसिक स्ट्रेटजी क्या रखनी है कि कौन सा मॉड्यूल का वेटेज सबसे ज्यादा है, तो ये आपको याद रखना है। वेटेज हमेशा पता होना चाहिए कौन से मॉड्यूल का वेटेज है, कौन से कॉन्सेप्ट से बार बार क्वेश्चंस आ रहे हैं, सबसे पहले उसको उठाएंगे। दूसरा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, ये तो मस्ट है। बिना प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस किए हुए आप एनालाइज कैसे करेंगे कि आपको आपने क्या पढ़ा है, एग्जाम में पेपर कैसे आ रहे हैं, राइट। तो आपको ये करना है। इसके अलावा आपको फुल लेंथ मॉक टेस्ट लगाना है। जैसे कि अभी भी जो मैंने आपको शॉर्ट टर्म प्लान बताया है उसमें आपको टू टू थ्री मंथ्स का जो प्लान है, आपको यहाँ पर क्या करना है, FLT देनी है, यानी कि फुल लेंथ मॉक टेस्ट देना ही देना है।
एटलीस्ट आप जो है एग्जाम से पहले 10-12 तो टेस्ट देख कर ही जाओ, क्योंकि आपके लिए टेस्ट देना बहुत ज़रूरी है ताकि आप बूस्टअप रहो, मोटिवेटेड रहो और एग्जाम के लिए आपका जो फ्लो होता है ना वो बना रहे, फ्लो ना टूटे। तो उससे क्या होगा कि आप एग्जाम अच्छी तरीके से यहाँ पर दे पाओगे बिना पैनिक हुए। तो आपको कुछ जो है चीज़ों का यहाँ पर ध्यान रखना है जो ऑलरेडी मैं आपको यहाँ पर बता चुकी हूँ। नाउ अब यहाँ पर आपके पास कुछ पांच मैंने टिप्स डाले हैं, पांच कुछ पॉइंट्स हैं। जैसे कि आपको बुक जो है आपकी मैकमिलन की, क्योंकि आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो तो आपको यहाँ पर बुक को अच्छे से पढ़ना है। जो भी CAIIB के वेबसाइट पे आपको मैकमिलन की बुक है उसको बढ़िया से पढ़ना है for each and every component, ठीक है। सारे मॉड्यूल को कवर करना है, whether it's A B C and D. Depth understanding होनी चाहिए, बेसिक कॉन्सेप्ट आपका बहुत क्लियर होना चाहिए, फैक्ट्स पता होने चाहिए, ये सारी चीज़ें आपको बहुत अच्छे से आना चाहिए, क्योंकि आप जब एग्जाम दे रहे हैं तो आपको thick and thin each and everything आपको पता होना चाहिए। आपको ये भी पता होना चाहिए कि जैब से डिफिकल्टी लेवल आपकी यहाँ पे बढ़ने वाली है, तो जैब में आपने बेसिक अंडरस्टैंडिंग से चीज़ें क्लियर की थी, यहाँ पे आपको थोड़ा सा डेप्थ नॉलेज लेना बहुत ज़रूरी है क्योंकि एग्जाम में उस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं। Practice, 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 only practice. Practice तो भाई करना ही है। जब आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करोगे तो आपके लिए प्रैक्टिस तो एकदम से ऐसा है कि इसके बिना आपके प्रिपरेशंस अधूरे हैं, पता कैसे चलेगा आपको। तो प्रैक्टिस करने हैं, मॉक टेस्ट जितना लगा सकते हैं, as many as you can, आप उतना प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। इसके अलावा आपको क्या देना है, सारे मॉड्यूल को टाइम देना है। एक ये आपको पता है कि इम्पोर्टेंट मॉड्यूल कौन सा है, उसको तो टाइम देंगे। इसके अलावा जो रेस्ट ऑफ द मॉड्यूल्स है उसको क्या करना है, उसको भी तो टाइम देना है, उसको थोड़ी ऐसे ही छोड़ देंगे, फिर एग्जाम में अगर उससे क्वेश्चन आएगा तो क्या करेंगे अपन, है ना। तो यहाँ पर आपको सारे मॉड्यूल्स को टाइम देना है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, जितना भी आप केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन करेंगे आपके लिए उतना ज़्यादा जो है प्रॉफिटेबल होगा। आपको सिचुएशन बेस्ड एमसीक्यू करने हैं, न्यूमेरिकल्स है। मैंने आपको बोला है ये जैब से थोड़ा सा इसका लेवल हाई है, इसका मतलब है कि यहाँ पर क्वेश्चंस की डिफिकल्टी लेवल होगी, थोड़ा सा आपको जो है, अ, यहाँ पर ब्रेनस्टॉर्म ज़्यादा करना पड़ेगा। तो आपको क्या करना है, केस स्टडी, जितने भी केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस हैं उसको यहाँ पे सॉल्व करना है, एमसीक्यूज करने हैं, सिचुएशन बेस्ड न्यूमेरिकल्स सॉल्व करने हैं, तो जाके आप एक अच्छी तरीके से फुल पैकेज में आप तैयार हो पाओगे एग्जाम के लिए। एंड ये आपका जो है, ये जो टिप्स है, ये आपके शॉर्ट एंड लॉन्ग टर्म दोनों में ही काम आने वाला है। तो आपके एग्जाम्स नज़दीक आ चुके हैं, आपको अपनी स्ट्रेटजी बनानी है, इस तरीके का फ्लो रखें for the short term period के लिए कि किस तरीके से आपको प्रिपेयर्ड करना है, एंड अच्छी तरीके से एग्जाम्स के लिए आप प्रिपेयर्ड रहें। और throughout your entire preparations आपको क्या करना है, मोटिवेटेड रहना है, काम रहना है, बिल्कुल पैनिक नहीं करना है।
ट्रस्ट करना है प्रोसेस को, फ्लो को समझना है, अपना खुद का प्लान बनाना है, अपनी खुद की स्ट्रेटजी बनानी है, एक टाइम टेबल बनाना है और उसको फॉलो करना है। ऑलवेज आपको पता है कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है जब भी आप कोई भी एग्जाम देते हैं, तो consistency is the key to success. तो आपको यहाँ पर क्या करना है, कंसिस्टेंट रहना है और एग्जाम के लिए अच्छे से प्रिपरेशंस करनी है। I hope आपको ये स्ट्रेटजी समझ में आई होगी। All the very best to all of you जो लोग भी इस बार CAIIB एग्जाम्स को टारगेट कर रहे हैं और जो इस बार CAIIB एग्जाम नवंबर में देने वाले हैं। आप लोगों को कोई भी जानकारी लेनी है तो आप हमें कॉल कर सकते हैं, आप हमें मेल भी कर सकते हैं, आप हमें hello@edutap.co.in पे मेल भी कर सकते हैं। तो I hope आप लोगों को अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। Please guys keep motivated and all the very best to all of you.